सनातन धर्म में पित्रपच का बड़ा अधिक महत्तु माना जाता है पित्रों के प्रति सम्मान प्रकट करने और उनकी आत्मा की सांती के लिए पित्रपच में सनातन धर्म को मानने वाले लोग सरात तर्मन पिंडदान आधि कर्म करते हैं जो बहुत महत्तपून होता है धार् लेकिन कई बार आपके मन में यह सवाल चल रहा होगा कि जिस पित्र के कोई लड़का नहीं है तो उनका स्राद पिंडदान तरपन कर्म किरिया कैसे होगा तो चलिए आज हम आपको इस रिपोर्ट में बताते हैं पित्र पक्ष आरम होने पर है वश में 15 दिन सबसे महत्वोण यह पित्र पक्ष हमारी जीवन में बहुत ही भूमिका निभाता है इन 15 दिनों में हम अपने पित्रों को उन पर जनों को जो हमारे बीच से ही हमसे दूर हो चुके हैं हम उनकी आत्मा की शांती सदवती के लिए नाना प्रकार के उपाए करते हैं। पित्रपक्ष में तमाम ऐसी चीजें हैं जिनकी जानकारी होना आवस्यख चरप्यों की थोड़ी सी चूक से हमारा सब कुछ किया कराया नश्ठ हो जाता है और हम इस भ्रहम में रहते हैं कि हमने पित्रों के लिए क्या लेकिन वह जह हम पित्र पक्ष में कुई पित्रों को तरब्र करती हैं तमाम ऐसे पित्र भी हैं इनके पुत्र नहीं था तो उनका तरपण और परिंडदान वगएरा कौन कर सकता है सरपफम पत्नी अथोआध पुत्री पुत्र न होने के दिशा में पतनी और पुत्री पित्र तर्पान और दान कर सकते हैं नाती को भी इसमें सामिल किया गया है पुत्री का पुत्र भी अपने पित्रों के लिए तर्पान पित्रदान इत्यादिक कर सकता है पित्रपक्ष में विशिष्ट या पराता हुटकर भगवान शूर नाराण का स्मर्ण करें को जल खर्पित करें भगवान विश्णु का पूजन करें क्योंकि विश्णु लोग से ही पित्र अपने परिजनों के बीच जाते हैं और 15 दिन के बाद पुन्हा भगवान से ही विश्णु के लोग को हमारे कर्म के अनुसार प्राप्त होते हैं